Hello and welcome to Sarvagya Edutech. SSC CGL 2023 के सत्रहवीं वीडियो में मैं अनुपम सिंह रावत आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का जो टॉपिक हमारा है वो है हमारा ratio और proportion. पिछली वीडियो में मैंने आपसे बताया था कि अभी हमारे लगभग छः से सात टॉपिक्स बाकी हैं, जिसके लिए हमारी अभी लगभग 15 वीडियोस आनी बाकी हैं इस कोर्स की। सेवनटीन्थ वीडियो ये है, 16 वीडियो पहले आ चुकी हैं। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो पहले वो 16 वीडियो, वीडियो जो है वो जाके देखिए। जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो मैं यहाँ आई बटन पे डाल दूंगा, आप वहाँ क्लिक करके वो पहले वो सारे टॉपिक्स जो हैं पढ़ के आइए। बहुत ही प्यारे प्यारे टॉपिक्स अभी तक कवर कर चुके, अ, कर लिए गए हैं, है ना। तो आज हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है हमारा ratio and proportion. फिर इसके बाद अभी हमारे और भी टॉपिक्स बा-, बाकी हैं जिसमें हमारे ट्रिग्नोमेट्री वगैरह, है ना, लास्ट वीडियो में आपको जैसे बताया भी था। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के टॉपिक से, ratio and proportion. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ratio एंड प्रोपोर्शनल की, proportion की। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं ये, है ना। और अगर आज आप ये समझ जाते हैं तो आपको इसके अलावा कहीं और से समझने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपके लगभग सारे कॉन्सेप्ट जो हैं इस चैप्टर से रिलेटेड वो इसी एकलौती वीडियो से कवर हो जाएंगे। ठीक है, तो फिर हम देखते हैं इसमें कि ये जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो हमारा मैथमेटिक्स में तो लगता ही है, मैथ्स में तो लगता ही है, साइंस में भी हमारे ratio and proportion के काफ़ी कॉन्सेप्ट अप्लाई होते हैं। कैसे? देखिए, स्पीड पढ़ा होगा आपने साइंस में। स्पीड क्या होता है? Distance upon time. Speed आपने यहाँ भी पढ़ा, टीडीएस वाला जो हमने टॉपिक किया था, है ना, वो वाली वीडियो भी नहीं देखी है तो उस पर भी जाके देखिए, बहुत ही प्यारा टॉपिक है, काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं टाइम डिस्टेंस एंड स्पीड से आपके। स्पीड आप साइंस में भी पढ़ते हैं, तो उसमें स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? Distance upon time. ये जो डिस्टेंस अपॉन टाइम है ये भी तो एक ratio है, इसको भी एक ratio कहते हैं। फिर एक प्राइस की बात करते हैं। प्राइस जैसे अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं किसी ऑटो से तो उसमें मीटर चलना चालू होता है, तो वो पहले ही बता देता है कि इतने मीटर के आपके इतने पैसे लगेंगे, इतने किलोमीटर के इतने रुपीस लगेंगे। ठीक है, तो ये भी हमारे सारे ratio हैं। तो ये कॉन्सेप्ट जो है हमारा ratio का, हमारा मैथ्स में लग रहा है, साइंस में लग रहा है। ठीक है, ये इम्प्लाई करता है कि ये हमारा डेली लाइफ में भी लगेगा। इतना आया। देखिए फिर आ, काफ़ी स्कोरिंग ये टॉपिक हो जाते हैं आपके, और हर साल लगभग इनसे एक से दो क्वेश्चन आपके Quant section में बनते हैं SSC CGL में। और आपके जो बाकी exam है एसएससी के, उनमें भी दो से तीन क्वेश्चन लगभग हर साल बनते हैं इसके। और डायरेक्टली इनडायरेक्टली की बात करें तो इनडायरेक्टली तो इससे ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। ये तो डायरेक्ट आपके ratio वाले दिख जाएंगे आपको एक से दो, पर इनडायरेक्टली जो ratio वाले आएंगे आपके डीआई वगैरह में भी आ जाएंगे, है ना। तो वहाँ पे भी आपके लगभग आप मान के चलिए पाँच से छः टॉप क्वेश्चन आपके ratio के लगभग आ जाते हैं, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्कोरिंग टॉपिक है, ऐसा नहीं है कि अगर कि टफ है, है ना। आप इसे समझेंगे आज तो आप इसके जो भी क्वेश्चन आएंगे वो सारे कर पाएंगे। बस आपको पूरी वीडियो देखनी है एंड तक और पूरा समझते हुए चलना है, ठीक है। फिर हम देखते हैं ratio क्या होता है। पहले ratio कंपैरिजन होता है दो क्वांटिटीज़ के बीच। अब इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, कंपैरिजन किसका करा जाता है? जो सेम यूनिट के होते हैं। आप दो स्पीड को कंपेयर कर सकते हैं, आप स्पीड को डिस्टेंस से कंपेयर नहीं कर सकते। इतनी बात आई, ये तो कॉमन सेंस वाली बात है, है ना, कि जो सेम यूनिट वाली चीज़ें हैं वही कंपेयर करी जाती है और इसी कंपैरिजन को हम ratio बोलते हैं। कैसे ऑब्टेन किया जाता है? ये पहली क्वांटिटी को दूसरी क्वांटिटी से डिवाइड करके ऑब्टेन किया जाता है। Ratio का साइन अगर बात करूं तो इंग्लिश में जो कोलन वाला सिंबल होता है वही हमारा ratio का साइन होता है, ठीक है। फिर इसमें देखिए आप आ, क्या बताता है ये कि हमारी एक क्वांटिटी दूसरी क्वांटिटी से क्वांटिटी से कितना टाइम्स है। जैसे किन्हीं दो चीज़ का ratio one is to three है, तो यहाँ से आप क्या आइडिया लगा सकते हैं, जो ये क्वांटिटी है ए है माना और ये क्वांटिटी बी है, तो बी ए का थ्री टाइम्स है। आपको साफ दिख रहा है कि ए अगर वन है तो बी हमारा थ्री है, तो यही हमारा ratio दिखाता है कि how much a quantity is more than another quantity. इतना आया। फिर देखिए, the two numbers in a ratio can only be compared when they have the same unit. जो मैंने आपको बताया, जब सेम यूनिट होगी तभी आप कंपेयर कर सकते हैं, बिना सेम यूनिट होने पे ratio नहीं आप ले सकते दो चीज़ों का, ठीक है। फिर ratio formula for two quantities किस तरह से एक्सप्रेस किया जाता है, जैसे मैंने आपको बताया, divide the first quantity by the other quantity. तो इस तरह से आपका रिप्रेजेंटेशन होता है आपका ratio का।
फिर हम कुछ बात कर लेते हैं, आपके आ, एक एक मार्क्स के क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी कि आपको निकालना है duplicate ratio. Duplicate ratio कैसे निकालें? अगर आपको क्वेश्चन में दिया रहा हो दो नंबर्स का ratio, ये आपको गिवन है, आपसे बोले कि मुझे बताओ इसका duplicate ratio क्या है, तो आप क्या करेंगे, आप इन दोनों को बोथ साइड स्क्वायर कर देंगे और इन दोनों का ratio निकाल देंगे। जैसे कि आप पे दो नंबर दे रखे हैं वन इस टू टू के ratio में, तो इनका duplicate ratio क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर इस टू टू का स्क्वायर, मतलब वन इस टू फोर, ये आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल है ना। फिर एक बात आती है क्या, सब duplicate ratio की। सब duplicate ratio कैसे निकालते हैं आप? इस बार आपने डुप्लीकेट निकालने के लिए स्क्वायर किया था, सब डुप्लीकेट निकालने के लिए आप दोनों साइड स्क्वायर रूट कर लेंगे। जैसे आपके दो नंबर हैं, वो है ratio four is to nine के। आपसे बोले कि मुझे इसका सब duplicate ratio बताओ, कैसे निकालेंगे? आप करेंगे दोनों साइड रूट। दोनों साइड जब आप रूट रूट करते हैं तो फोर हमारा टू का स्क्वायर होता है, तो इसका आ जाएगा टू और नाइन हमारा थ्री बना देगा। तो ये होता है आपका सब duplicate ratio. फिर एक और आता है आपका ट्रिप्लिकेट ratio, ट्रिपल। तो इसके केस में आप क्या करेंगे, दोनों साइड क्यूब कर देंगे। ठीक है, जैसे वन इस टू टू, तो इसका ट्रिप्लिकेट ratio क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा वन का क्यूब इस टू टू का क्यूब, मतलब वन इस टू एट। ये आपका इसका ट्रिप्लिकेट ratio हो जाता है। अब हमने बात करी ratio की, अब हम जैसे कि हमारा टॉपिक क्या है हमारा, ratio and proportion. तो अब हम बात करेंगे इसके सेकंड पार्ट की, जो है हमारा proportion. proportion क्या होता है, जानिए proportion क्या होता है। proportion क्या बताता है कि जो दो रेशियोज है, रेशियोज हमने पढ़ लिए, जैसे ए अपॉन बी, ये रे proportion दो रेशियोज को इक्वल करता है। जैसे अगर हमारा एक ratio है ए अपॉन बी, मतलब ए इस टू बी, और एक दूसरा ratio है सी इस टू डी, मतलब सी अपॉन डी, तो proportion का काम है इन दोनों को इक्वल करना। बात करें इसकी साइन की, तो दो बार कॉलन, ये हमारा proportion को रिप्रेजेंट करता है, ये चीज। ठीक है, तो आप किसी चीज को proportion में कैसे दिखाएंगे, अगर A is to B proportion C is to D, इस तरह से आप किन्हीं दो रेशियोज को proportion में दिखाएंगे। इसका मतलब ये हो जाएगा कि A upon B equals to C upon D, क्योंकि proportion आपके दो रेशियोज को इक्वल बताता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, अगर कोई ट्रेन एक घंटे में 100 किलोमीटर चल रही है तो वो ट्रेन पाँच घंटे में कितना चलेगी, 500 किलोमीटर। तो ये दोनों ratio आपके बराबर हैं, मतलब वन अपॉन हंड्रेड बराबर है आपका फाइव अपॉन फाइव हंड्रेड के। तो ये दोनों ratio आपके proportion में हैं। इतना आया। फिर देखिए, अब मैंने जैसे आपको बताया कि दो ratio को इक्वल करता है आपका proportion. जब आप इन दोनों को इस proportion के साइन को हटा के इक्वल रखते हो तो क्या हो जाता है ये, इसमें दो टर्म्स आती हैं। कौन सी? एक आती है हमारी मीन टर्म। मीन टर्म्स कौन सी होती हैं आपकी? बी एंड सी, ये होती हैं आपकी मीन टर्म्स। वहीं अगर आप इनकी फर्स्ट एंड लास्ट टर्म देखें तो ये होती हैं आपकी एक्सट्रीम टर्म्स, जो मतलब एक्सट्रीम एंड्स पे हैं। तो ये फर्स्ट पे थी, ये लास्ट पे थी, है ना। तो ये होते हैं आपके एक्सट्रीम्स। तो आपने देखा मीन कौन सी होती हैं, जो बीच वाली वैल्यूज होती हैं आपकी। तो बी एंड सी आपकी मीन टर्म्स हो गई, इनको मीन्स कहा जाता है, मीन्स भी कहा जाता है, ठीक है। और जो आपकी एक्सट्रीम टर्म्स हैं जो लास्ट में है उनको आप कहते हैं एक्सट्रीम टर्म्स, मतलब एक्सट्रीम्स भी कहते हैं। फिर एक और इसमें से पॉइंट क्या निकल सकता है, आपका जो प्रोडक्ट ऑफ मीन्स है वो प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स के बराबर आता है। कैसे? अगर आप यहाँ पे इस वाले में क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो A into D equals to B into C. मैंने आपको बताया ए और डी क्या थी हमारी एक्सट्रीम टर्म्स थी। तो इन दोनों का प्रोडक्ट किसके बराबर आ रहा है, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स का किसका बराबर आ रहा है, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स के। वहीं से ये निकला है। इतना आया? ये आपके कहीं कहीं पे पूछ लेता है वन लाइनर में कि आपको प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स बताना है, तो आप ऐसे सोच में मत पड़ जाइएगा कि क्या पूछ लिया इसने, एक्सट्रीम क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ मीन्स पूछ ले, आपको ये दे दे प्रोडक्ट ऑफ मीन्स दे दे और एक्सट्रीम में से एक वैल्यू दे दे, आपको दूसरी निकालने के लिए बोल दे, तो डरना नहीं है, है ना, बता दिया आज। फिर हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इसकी प्रॉपर्टीज जो आपकी बाय नेम अगर आएंगी तो आप हो सकता है कंफ्यूज हो अगर आपको पता ना हो। सबसे पहले बात कर लेते हैं एडेंडो की। एडेंडो में क्या करते हैं हम, अगर हमें एक proportion दे रखा होता है A is to B equals to C is to D, तो हम एडेंडो निकालने के लिए इन दोनों के, जैसे A upon B equals to C upon D, तो इसमें जो ऊपर वाली टर्म्स हैं उनको ऐड कर देते हैं आपस में और नीचे वाली टर्म्स को आपस में, इनका जो ratio आता है वही हमारा एडेंडो होता है। एडेंडो मतलब ऐड करो, किनको ऐड करो, ऊपर वाले को और नीचे वाले को अलग अलग, इनका जो ratio आएगा वही आपका एडेंडो होगा। फिर इसके अपोजिट सब्ट्राहेंडो, इसमें क्या होता है, इसमें भी अगेन ratio हमारा सेम है, फिर हमें निकालना है सब्ट्राहेंडो। सब्ट्राहेंडो करने के लिए ऊपर की दो टर्म्स को माइनस कर देंगे और नीचे की दो टर्म्स को माइनस कर देंगे, इन दोनों का ratio ही हमारा सब्ट्राहेंडो होता है।
इतना आया, इतना आया तो फिर आगे देखिए, फिर हमारी बात करते हैं हम dividendo की, बहुत इंपॉर्टेंट, पढ़ा भी होगा आपने, dividendo आपसे पूछ लेता है किसी भी उसका, ठीक है। फिर अब देखिए dividendo होता क्या है, A upon B equals to C upon D, A is to B is in proportion with C is to D। हमें बताना है इसका dividendo. Dividendo निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ये ऊपर वाली टर्म्स में से इसकी ही नीचे वाली टर्म माइनस कर देंगे, मतलब ए माइनस बी, और जो नीचे वाली टर्म थी इसको ऐसे ही रहने देंगे। इसी तरह हम दूसरी साइड भी करेंगे, ऊपर वाली टर्म में से नीचे वाली टर्म को माइनस कर देंगे और नीचे वाली टर्म यूँ ही रहने देंगे। ये होगा हमारा dividendo. इतना आया, dividendo आया तो फिर आप समझिए componendo. Componendo क्या होता है, आप अगेन इस पे देखिए, आप ये आपके proportion में है, इसका componendo कैसे निकालेंगे, इस बार आप यहाँ माइनस करने की जगह ऊपर प्लस करेंगे, मतलब ऊपर वाले से नीचे वाले को ऐड करेंगे, नीचे वाला ऐसे का ऐसा ही रहने देंगे। इसी तरह दूसरी साइड भी करेंगे, ऊपर वाले को नीचे वाले से ऐड करेंगे और नीचे वाला ऐसे ही रहने देंगे। ये आपका हो जाएगा componendo. इतना आया। फिर देखिए अल्टरनेंडो। अल्टरनेंडो मतलब इससे नाम से ही पता चल जाएगा आपको क्या, अल्टरनेट। तो जैसे अगर आपका ए अपॉन बी बराबर C upon D, A is to B is in proportion with C is to D के, तो आपको निकालना होगा इसका अल्टरनेंडो। अल्टरनेंडो निकालने के लिए आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई मतलब ये वाला सी आप इसके नीचे ले आएँगे और ये वाला बी आप इसके ऊपर ले आएँगे, मतलब ए अपॉन सी बराबर कर देंगे आप बी अपॉन डी के। ये आपका होता है अल्टरनेंडो। अल्टरनेटो आपने क्या करा, बस अल्टरनेट कर दिया, जो उसका ratio उधर था आप इस साइड को ले गए, ठीक है। तो A upon C equals to B upon D. फिर देखिए एक इन इन्वर्ट टेंडो। इन्वर्ट टेंडो मतलब इन्वर्ट मतलब उल्टा कर दो, उल्टा कर दो मतलब A upon A is to B equals to C is to D है, तो आप क्या कर देंगे B is to A equals to D is to C, दोनों साइड अपोजिट कर देंगे, ratio में कुछ चेंज नहीं होगा, ठीक है। बस आपने लिखने का तरीका अलग कर दिया है। तो कहीं इन्वर्टेंडो पूछता है तो बस उल्टा कर दीजिएगा वहाँ पे। फिर हमारा लास्ट एक आता है componendo और dividendo साथ में, और यही अक्सर हमारा पूछा भी जाता है। तो ये कैसे करते हैं, अगर आपके दो ratio दे रखे हैं proportion में, कि नहीं proportion में दे रखे हैं, आपको बोला जाए कि इसका componendo और dividendo निकाल के बताओ, तो componendo और dividendo निकालने के लिए क्या करेंगे, ऊपर तो आप नीचे वाले से ऐड करेंगे और नीचे आप ऊपर वाले में से माइनस करेंगे।
इसमें से ए में से बी को ऐड करेंगे ऊपर और नीचे ए में से बी को सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसी तरह दूसरी साइड भी ऊपर ऐड करेंगे और नीचे माइनस करेंगे। यही आपका componendo और dividendo हो जाएगा किसी नंबर, किसी ratio के लिए, किसी proportion के लिए। इतना आया? बहुत ही ज़्यादा पूछने वाला, पूछा जाने वाला सवाल है वैसे componendo एंड डिविडेंड, है ना। तो फिर ये आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद हम चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज पे जो इस चैप्टर में यूज़ हो सकते हैं रिगार्डिंग हमारा proportion. अगर किसी क्वेश्चन में आपसे वो पूछे fourth proportion, fourth proportion of three numbers, किस तरह से आएगा क्वेश्चन आपका? तीन नंबर्स आपको दे रखे होंगे और आपको उसका निकालना होगा fourth proportion. तो आप क्या करेंगे, उन तीन नंबर्स को पहले तो ratio में लिख देंगे और जो इसका यार्डी नहीं मिल रहा है तो इसके नीचे आप क्या लिखेंगे, जो आपको इसका fourth proportion निकालना है, लेट it be x. तो आपको ये एक्स निकालना है। एक्स कैसे निकलेगा, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, एक्स को एक ही साइड रख लीजिए, बाकी सबको उस साइड ले जाइए। तो आपका fourth proportion कैसे निकलता है, आपका सेकंड और थर्ड नंबर को मल्टीप्लाई करके डिवाइड बाय फर्स्ट नंबर, ये आपका हो जाता है fourth proportion. देखा आपने, b into C upon A. फिर बात करते हैं हम third proportion की। अब third proportion कैसे निकाला जाए, आपको अब पूछा जाएगा, आपको पूछा जाएगा third proportion of two numbers. इस बार आपको दो नंबर्स दिए जाएंगे। ऊपर वाले में fourth proportion में कितने नंबर दिए जा रहे थे, तीन। अभी आपको दिए जाएंगे दो number. Fourth proportion, third proportion पूछा जाएगा ऑफ ए एंड बी। कैसे निकालेंगे, ए अपॉन बी कर देंगे, बराबर कर देंगे, बी को दोबारा लिख देंगे और नीचे इसके जो आपका third proportion है उसको लेट it be x, उसको लिखेंगे। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, बी स्क्वायर अपॉन ए। यही आपका third proportion होता है। इतना आया? अभी क्वेश्चन करेंगे तो आप बेहतर समझेंगे। फिर आप देखिए यहाँ पे mean proportion. Mean proportion क्या होता है? mean proportion निकालने के लिए क्या करते हैं, आपको अगेन इस बार भी दो नंबर दिए जाते हैं और उनका पूछा होता है आपको mean proportion. Mean proportion निकालने के लिए ए के नीचे भी एक्स लिखिए और फिर से एक्स लिखिए और उसके नीचे बी लिखिए। तो आपका जो mean proportion यहाँ से निकल के आएगा वो क्या आएगा, x equals to under root A B. मतलब जो आपके नंबर्स दे रखे होंगे उनको आपस में मल्टीप्लाई करिए, उसका स्क्वायर रूट निकाल लीजिए, वही आपका mean proportion निकल के आ जाएगा। इतना है, बहुत बढ़िया। फिर देखते हैं आगे। अब हम करते हैं कुछ इन पे बेस्ड क्वेश्चन।
क्वेश्चन के लिए पेन का कलर चेंज कर लेते हैं, है ना। तो fourth proportion निकालना है हमें, तीन नंबर्स हमें दे रखे हैं। मैंने आपको बताया था fourth proportion का formula क्या होता है, सेकंड और थर्ड नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए। क्या था formula, B into C upon A. Second और थर्ड नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, divide by first number. Solve करेंगे आपका आंसर आ जाएगा थर्टी, सीधे खत्म। बस आपको fourth proportion का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए था, जो कि आपको आज बता दिया। मैंने आपको बताया आपका इस वीडियो में ratio and proportion में हम कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, हम बेसिक से एडवांस तक पूरा करेंगे जो भी इस exam में रिक्वायर्ड है। तो आप पूरी वीडियो देखिए, लास्ट तक देखिए। फिर हम बात करते हैं एक क्वेश्चन हमारा third proportion का। third proportion में मैंने आपको बताया था आपको दो नंबर दिए जाएंगे और आपको निकालना होगा क्या, इसका third proportion. third proportion निकालने के लिए मैंने आपको बताया था क्या करना है, आपको पहले नंबर को और दूसरे नंबर को ratio को किसके बराबर रखना है, दूसरा नंबर रखेंगे और जो third proportion है वो नीचे आ जाए। अब third proportion कैसे निकलेगा, क्या formula था, बी स्क्वायर अपॉन ए, मतलब सेकंड नंबर का square upon A first number. तो ट्वेल्व थ्री जा, ट्वेल्व थ्री जा thirty six, option number C. ये है आपका third proportion निकालने का formula, डायरेक्ट formula बताया आपको। फिर एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं mean proportion का। mean proportion का मैंने आपको क्या बताया, mean proportion का formula होता है दोनों नंबर को मल्टीप्लाई कर लीजिए, उनका स्क्वायर रूट निकाल लीजिए। तो फोर इंटू सिक्सटीन का स्क्वायर रूट ये आता है हमारा टू इंटू फोर, जो कि आता है हमारा एट, ऑप्शन नंबर सी। इतने जल्दी क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको मैंने ये समझा दिया है और आपको समझ भी आ गया है। कुछ नहीं करना, बस जो formula है उसे याद रखना है, है ना। आगे चलते हैं हम, आगे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो हैं हम पढ़ लेते हैं। अब बात करते हैं, अगर दो नंबर्स हमारे ratio में है ए टू बी और इनका सम दे रखा है हमें एक्स, दो नंबर है उनका कुछ ratio है ए टू बी और इनका जो सम दे रखा है वो है एक्स। तो अगर वो हमसे पूछे ये नंबर्स क्या हैं, तो या तो आप बिल्कुल तरीके से कर सकते हैं कि लाइन बाय लाइन, नहीं तो आपको डायरेक्ट formula बताता हूं आज। डायरेक्ट formula क्या है, ए जो आपका पहला नंबर का जो ratio है वो इंटू जो सम आपको दे रखा है, सम आपको क्या दे रखा है एक्स, तो a into x upon A plus B जो आपको ratio दे रखा है उनका सम कर लीजिए। क्वेश्चन भी कराऊंगा इस पे, आप वहाँ पे देखेंगे कि कितनी जल्दी आपका आंसर आ जाएगा इससे फॉर्मूले से। पहला नंबर आपका आएगा a into x upon A plus B और जो दूसरा नंबर आएगा वो आएगा b into x upon A plus B. कुछ भी नहीं बदला, बस ऊपर इसमें ए आ गया पहले नंबर के लिए, दूसरे वाले के लिए बी, बाकी formula, rest of the formula is same. इतना आया, वेरी गुड। फिर देखते हैं आगे।
अगर अब हमारे तीन नंबर हैं ratio में और उनका जो सम है वो दे रखा है x, तो अब की बार कैसे निकालेंगे आप? कुछ नहीं, जैसे ऊपर वाला Formula है वैसे करिए। पहला नंबर आपका आएगा ए इंटू एक्स अपॉन, इस बार क्योंकि तीन नंबर थे तो नीचे तीन ऐड हो जाएंगे। इसी तरह दूसरा निकालना होगा तो b into x upon a plus b plus c, ये आपका हो जाएगा तब का Formula जब आपको तीन नंबर का ratio दिया रहेगा। इतना आया? तो जैसे मैंने आपको बताया पहला number a x upon a plus b plus c where x is the sum of the numbers, दूसरा b x upon a plus b plus c और तीसरा c x upon a plus b plus c. इतने तक आया? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। फिर हम देखते हैं आगे। अब वैसे तो हम ये तरीका काफ़ी पहले से अपनाते आ रहे हैं। मैंने आपको बोला था कि जब हम ratio और proportion करूँगा, करेंगे तब आपको बताऊंगा कि ये हो कैसे रहा है। आपको बता रहा हूँ ये चीज़ क्या है। इसको इतने कॉम्प्लेक्स फॉर्मूले से समझने की जरूरत नहीं है, जैसा मैंने आपको तरीका बताया था उसी तरीके से कर लीजिए। अगर आपको दो नंबर का ratio दे रखा हो ए और बी, क्या माना टू इस टू थ्री दे रखा है, तो आप उसको ए और बी के नीचे लिख लीजिए। फिर आपको दूसरा नंबर का तीसरे नंबर से ratio दे रखा हो, मतलब बी का सी से ratio दे रखा हो, माना थ्री इस टू फोर, और आपको पूछा जाए कि मुझे बताओ कि A is to B is to C क्या है, इन तीनों नंबर का ratio क्या है आपस में, तो क्या करेंगे आप, मैंने जैसे आपको बताया पहला जो ratio दे रखा है उसको उनके नीचे लिख दीजिए, ए और बी का ratio दे रखा है तो ए और बी के नीचे लिख दीजिए। फिर अगर आपको बी और सी का ratio दे रखा है तो उसके नीचे लिख दीजिए। फिर क्या करना है आपको, जब इन तीनों का ratio निकालना है तो इस नंबर को जो ऊपर वाला है उसको इसके बगल में लिख दीजिए, फिर जो ये नीचे वाला है इसको इसके बगल में लिख दीजिए और कर दीजिए इन्हें मल्टीप्लाई। तो two into three six, three into three nine, three four जा ट्वेल्व। अब अभी भी आप देख रहे हैं ये अभी कट सकता है थ्री से, तो थ्री टू जा थ्री, थ्री जा और थ्री फोर जा, ये आपका ratio हो गया A is to B is to C, इन तीनों नंबर्स का ratio हो गया। इतना आया? क्या बोला, एक और एग्जांपल से समझिए। ए बी सी माना इन दो नंबर्स का ratio है वन इस टू फाइव, पहले दो नंबर का ratio है वन इस टू फाइव और दूसरे और तीसरे नंबर का ratio है आपका सिक्स इस टू सेवन। क्या बोला मैंने आपको, जो ये वाला नंबर है यहाँ पे लिखना है, मतलब यहाँ पे फाइव लिखेंगे और यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, सिक्स लिखेंगे और फिर कर देंगे multiply, one into six six, five into six thirty, five seven जा थर्टी फाइव। तो आपका इन तीनों का नंबर का ratio हो जाएगा six is to thirty is to thirty five. बहुत ही यूज़ होने वाला कॉन्सेप्ट है आपका ये, काफ़ी जगहों पे आपका यूज़ होगा ये, ठीक है। फिर हम एक और चीज़ देख लेते हैं इसमें।
हाँ यहाँ पे थोड़ा रब करता हूँ, फिर बताता हूँ आपको ये वाला जो एक और कॉन्सेप्ट है इसमें। क्या एक और formula है, क्या अगर दो ratio का नम, आ, दो नंबर्स का ratio A is to B है और इन दोनों में एक्स ऐड किया जाता है और नया जो ratio निकल के आता है वो आता है आपका सी इज टू डी। तो आपको अगर वो नंबर निकालने के लिए पूछे तो इसका जो डायरेक्ट Formula है वो भी आज बता रहा हूँ। क्या है आपका direct formula? A x into C minus D upon A D minus B C. यह है आपका डायरेक्ट Formula। क्या बोल रहा हूँ आपको, किसी दो नंबर का ratio दे रखा है ए इज टू बी और वो आपसे बोले कि इन नंबर्स में कुछ ऐसा ऐड किया जाता है कि जो नया ratio है वो निकल के आता है आपका सी इज टू डी, और आपसे पूछता है कि ये नंबर्स थे क्या। आपको पहले ratio दे रखा था, इसमें इन दोनों में कुछ नया नंबर ऐड करने से नया जो ratio है वो भी दे रखा है, आपको बताना है ये नंबर थे क्या। तो आपने क्या ऐड किया है, एक्स ऐड किया है ऊपर नीचे, ठीक है। तो आपको बताना है कि ये नंबर्स क्या है। तो इसका डायरेक्ट Formula क्या है, ए जो आपका पहला वाला नंबर जो उसका ratio दे रखा था ए इंटू एक्स जो आपने नंबर ऐड किया है into C minus D upon A D minus B C, ये आपका आएगा पहला नंबर। फिर दूसरा नंबर इसी की तरह formula B x into C minus D upon A D minus B C, उस टाइम पे आपका Formula ये हो जाएगा जब सेकंड नंबर निकालना होगा। दोनों सेम है, बस यहाँ पे ए है यहाँ पे बी है। इतना आया, इतना आया तो हम कुछ और फॉर्मूलाज देख लेते हैं जो आप डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। अब क्या होगा, अब आपसे वो ratio दे रखा होगा उसने ए इज टू बी, इस बार वो उल्टा पूछेगा कि इनमें क्या ऐड करें कि ये जो नया ratio है ये नया बना दे सी इज टू डी। तो क्या नंबर ऐड करें, माना वो नंबर है एक्स, तो आप क्या ऐड करेंगे उसका आपका डायरेक्ट Formula ये वाला इजी है, क्या हो जाएगा ये A D minus B C upon C minus D. ये आपके ratio ही हैं जो गिवन है आपको, इनमें वैल्यू पुट करेंगे ये वो नंबर आ जाएगा जो आपको इसमें ऐड करना है ताकि जो नया ratio है वो सी इज टू डी निकल के आ जाए। इतना आया समझ में, इतना आया समझ में? तो हम आगे चलते हैं। पहले इससे पहले मैं आपको इसका Formula याद करा देता हूँ। इसका तो Formula आपको याद हो जाएगा A D minus B C, ये क्या है, product of extremes minus product of means upon C minus D, ये है आपका Formula, है ना। फिर जो आपका पिछला Formula है जिसमें आपका दो ratio, दो नंबर का ratio दे रखा था और बोल रखा था इसमें कुछ ऐड करते हैं जिससे ये number C is to D के ratio में आ जाते हैं, तब ये नंबर क्या होते हैं, तब क्या Formula था याद करिए, वो था A x into C minus D upon A D minus B C. इसी की तरह Formula है, यहाँ पे उल्टा हो जा रहा है, देखिए यहाँ पे सी माइनस डी ऊपर आ रहा है, यहाँ पे सी माइनस डी नीचे आ रहा है, यहाँ पे A D minus B C नीचे आ रहा है, यहाँ पे A D minus B C ऊपर आ रहा है और नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है ए एक्स।
इतना आया, ये मैंने आपको याद करने का तरीका भी बता दिया। फिर देखिए अब हम इनकम वाले देखते हैं। इनकम वाले भी हमारे ratio पे बेस्ड बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। क्या बोलता है वो, क्या देता है कि इनकम का ratio तो दे देता है वो ए इज टू बी, उनके एक्सपेंडिचर का ratio भी दे देता है सी इज टू डी, और उनकी सेविंग भी दे देता है, माना एस है। तो वो आपसे पूछता है कि उनकी इनकम है क्या, ratio तो मैंने दे दिया, अब बताओ कि इनकम क्या है। तब के केस के लिए भी आपके पास डायरेक्ट Formula है और आप देखेंगे लगभग लगभग इसी फॉर्मूले के तरह है वो। ठीक है, A S upon A S into D minus C upon A D minus B C, ये है आपकी पहले वाले इंसान की इनकम। देखिए कितनी सिमिलरिटी है इनमें फॉर्मूलाज में। इसमें A X into C minus D, यहाँ पे A S into D minus C, बस इतना सा है। और ये ऑर्डर भी मैटर करता है, है ना, क्योंकि साइन इसमें कहीं पे नेगेटिव आएगा कहीं पे पॉजिटिव आएगा, तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि इनकम है तो वो हमेशा पॉजिटिव आएगी, इस बात का ध्यान रखेंगे। फिर हमारी जो सेकंड पर्सन की इनकम है वो क्या हो जाएगी, B into S into D minus C upon A D minus B C. Simple. इसके, इसमें भी हमारा जो, अ, नंबर ऐड करके जो ratio चेंज हो रहा था, तो वो नंबर्स क्या थे, दूसरा वाला नंबर कैसे निकलना था, B X into C minus D upon A D minus B C. ठीक है, तो अब हमने ये तो बताया इनकम्स का। अब अगर हमें एक्सपेंडिचर्स निकालना है तो सेम यही Formula, बस थोड़ा सा चेंज है। क्या इस बार हो जाएगा C S into B minus A upon नीचे वाला सेम है A D minus B C, ये हो जाएगी पहले वाले के एक्सपेंडिचर, और जो दूसरा वाला है उसका एक्सपेंडिचर क्या हो जाएगा डी इंटू एस, जो एस था वो क्या थी, सेविंग थी, into B minus A upon A D minus B C. मैंने आपके सामने इनकम और एक्सपेंडिचर के फॉर्मूले दोनों रख लिए। आप इनमें से एक भी अगर याद कर लेते हैं, माना आपने ये याद कर लिया तो आपको ये तो याद हो ही जाएगा, सेकंड पर्सन के लिए बस एक ही जगह बी लिख देना है। फिर अगर आपको एक्सपेंडिचर निकालना है तो इस एक ही जगह सी रख दीजिए पहले पर्सन के लिए, जो उसके एक्सपेंडिचर का ratio था, उससे मल्टीप्लाई करिए उसकी saving into B minus A, जो उनका इनकम का डिफरेंस था। यहाँ पे एक्सपेंडिचर के केस में ऊपर आएगा इनकम का डिफरेंस, और जो इनकम के केस में ऊपर आएगा हमारा एक्सपेंडिचर का डिफरेंस। बस इस तरह से आपको फॉर्मूले याद करने हैं। डायरेक्ट डायरेक्ट Formula रखेंगे, सीधे सीधे आपके आंसर आने लगेंगे और बहुत जल्दी आएंगे इनसे, है ना।
आप वैसे नॉर्मल तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, पर यकीन मानिए इससे आपके जो आंसर हैं वो थोड़ा फास्ट आएंगे और आप दूसरे सेक्शंस में अपना टाइम को इन्वेस्ट कर पाएंगे। कोशिश यही है कि आपका जो क्वांट है वो जल्दी से जल्दी हो जाए ताकि आप दूसरे सेक्शंस में ज़्यादा ध्यान लगा सकें, है ना। फिर अब कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं इन पे बेस जो हमने पढ़ा। कह रहा है A is to B three is to five है, बी इज टू सी हमारा नाइन इज टू टेन है। हमें निकालना है A is to B is to C क्या है। जैसे मैंने आपको तरीका बताया, वैसे मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया है, फिर भी एक और क्वेश्चन कर लेते हैं इसका। आप, आपने लिख देना है ए बी सी लिख देना है लाइन में। फिर क्या करना है, A B, A is to B क्या दे रखा है थ्री इज टू फाइव, फिर बी इज टू सी दे रखा है आपका नाइन इज टू टेन, वो आप लिखेंगे नीचे थर्ड लाइन में। फिर मैंने क्या बोला, आपको इस नंबर को इधर लिख देना है और इस नंबर को इधर लिख देना है और कर देना है इनकी मल्टीप्लाई। थ्री नाइन जा होता है हमारा ट्वेंटी सेवन, नाइन फाइव जा होता है हमारा फोर्टी फाइव और टेन फाइव जो हमारा होता है फिफ्टी। अब ये फर्दर किसी चीज़ से कट नहीं रहा है, डिवाइड नहीं हो रहा है, तो हमारा ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर ए। कितना इजी हो गया आपको, दो नंबर्स का ratio दे रखा है और फिर दूसरे और तीसरे नंबर का ratio दे रखा है और आपसे पूछ ले कि इन तीनों नंबर्स का आपस में ratio क्या है, तो मैंने आपको तरीका बता दिया। ये, ये हम यूज़ करते आ रहे हैं बहुत ही पहले से, पर आज मैंने आपको ratio and proportion में करना भी बता दिया, उसमें भी बताया था पर यहाँ पे बेहतर ढंग से एक्सप्लेन किया है, है ना। फिर हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जो हमने पढ़ा उस पर बेस्ड। कह रहा है अगर दो नंबर्स आपके ratio में है थ्री इज टू फोर के और एट ऐड किया जाता है दोनों नंबर में, और ये जो नया ratio है वो बना देते हैं आपका फाइव अपॉन सिक्स। हमें निकालने हैं नंबर्स। अब याद करिए formula, मैं आपको दोनों तरीके से बता देता हूँ। अगर आपको नॉर्मल तरीके से करना है, क्या है, आपके दो नंबर्स का ratio दे रखा है थ्री इज टू फोर, तो पहले नंबर को आप मान लीजिए थ्री एक्स, दूसरे नंबर को मान लीजिए फोर एक्स। अब इनमें दोनों में एट ऐड किया गया और जो नया ratio बन गया वो बन गया फाइव इज टू सिक्स। आप इसको सॉल्व करेंगे, आपकी x की वैल्यू निकलेगी, फिर आप x को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका पहला नंबर आ जाएगा, x को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे आपका सेकंड नंबर आ जाएगा। ये तो होगा आपका नॉर्मल तरीका। फिर जो मैंने आपको Formula बताया, फॉर्मूले से भी करके देख लेते हैं। क्या था, A x into C minus D upon A D minus B C. ये था आपका Formula. जब आपका कोई ratio दे रखा है और आप कुछ ऐड करते हैं और वो आपका नया ratio बना के दे देते हैं आपको, उस केस में आपका Formula था A x into C minus D upon A D minus B C. अब रख लेते हैं इसमें वैल्यूज़। ए क्या दे रखा है आपको, पहला ratio क्या था थ्री, एक्स जो आपने ऐड किया तो ये एट, सी माइनस डी तो फाइव माइनस सिक्स मतलब माइनस का one upon A D, A D मतलब थ्री इंटू सिक्स, ये आपका ए बी है, ये आपका सी डी है, ठीक है। फिर ए डी, ए डी मतलब three into six, three into six eighteen minus B C, ये आपका फोर इंटू फाइव मतलब ट्वेंटी। सॉल्व करेंगे three into eight into minus one upon minus का टू, माइनस से माइनस कैंसिल, टू फोर जा, ये नंबर आपका आ गया ट्वेल्व, ये नंबर आपका आ गया ट्वेल्व। और दूसरे नंबर निकालने के लिए क्या हो जाएगा formula आपका, B X into C minus D upon A D minus B C. अब आपने देखा C minus D upon A D minus B C तो दोनों में कॉमन है, तो आप सीधे सीधे इनकी वैल्यू रख सकते हैं। क्या थी, minus one upon minus two, और बी क्या था, बी हमारा फोर था, एक्स हमारा एट था। सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, तो पहला नंबर ट्वेल्व और दूसरा number sixteen, option number, option number C. यकीन मानिए आप अभी मैं एक्सप्लेन करते हुए आपको थोड़ा टाइम लग रहा है, इसलिए आपको लग रहा है कि टाइम ज़्यादा लग रहा है, ये नॉर्मल वाले से कम लगेगा, पर अगर आप फॉर्मूले पे आपकी कमांड हो जाती है, आप जल्दी जल्दी अप्लाई कर पाते हैं, तो आपका ये आंसर केवल केवल बीस सेकंड लेगा और आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा, वो भी विदाउट एनी एरर। बस आपको कैलकुलेशन सही रखनी है, फॉर्मूला याद करना है। क्या था ये, एक ratio में हम ऊपर नीचे कुछ ऐड करते हैं और नया ratio बन के निकल आता है, तो हमें पूछता है वो नंबर क्या है, वो formula क्या है, A X into C minus D upon A D minus B C, A D minus B C product of extremes minus product of means. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो हमने पढ़ा उस पे बेस्ड। अब जैसे मैंने आपको बताया था अपोजिट पूछ लेगा, क्या कौन सा नंबर ऐड किया जाए इस ratio में कि ताकि जो ratio है नया वो आ जाए eleven is to twenty. Eleven is to twenty nine का कुछ ratio था, इसमें क्या ऐड किया जाए ऊपर नीचे कि हमारा जो नया ratio है वो इलेवन इज टू ट्वेंटी का निकल आए, ये हमें बताना है। अगेन हम करेंगे यूज formula. क्या था, कौन सा नंबर था वो, उसका formula था A D minus B C upon C minus D, है ना। तो इसमें वैल्यूज पुट कर लीजिए। ए क्या है आपका, ए है आपका इलेवन, डी है आपका ट्वेंटी और बी कितना है आपका, बी है आपका ट्वेंटी नाइन, सी है आपका eleven upon C minus D मतलब इलेवन माइनस ट्वेंटी, इतना हुआ।
इतना हुआ तो इसे सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर सीधे सीधे आ जाएगा। Two twenty minus eleven nine जा ninety nine, nine carry three hundred nineteen upon minus का नाइन, ऊपर आ जाएगा आपका माइनस का नाइन्टी नाइन अपॉन माइनस का नाइन, माइनस से माइनस कैंसिल, नाइन इलेवन जा, तो इलेवन वो नंबर है जो आप ऊपर नीचे ऐड करेंगे तो ये नया ratio eleven is to twenty का बन के आ जाएगा। Option number C is the correct answer. ये था आपका डायरेक्ट फॉर्मूले से, आप नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हैं जैसे मैंने आपको पिछले वाले क्वेश्चन में बताया, उससे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, बस आपका आंसर आना चाहिए, है ना। फिर हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमने पढ़ा उस पर बेस्ड। क्या कह रहा है, the annual salary of A and B are in the ratio five is to four. Salary का जो ratio है वो दे रखा है हमें फाइव इज टू फोर का, और जो एनुअल एक्सपेंसेस है उसका जो ratio है वो दे रखा है हमें फोर इज टू थ्री का, फोर इज टू थ्री का। अब वो कह रहा है कि ये जो है ये बचाते हैं, each of them saves 500 at the end of the year. Savings कितनी है इन दोनों की, 500 ईच की। तो हमें बताना है कि इनकी इनकम्स क्या हैं, मतलब सैलरी क्या है, यही आपको बताना है इसमें। अब आपको मैं ऐसे कराता हूँ दोनों तरीकों से, एक फॉर्मूले से डायरेक्ट और एक आपके कन्वेंशनल तरीके से। अब याद करिए, मतलब समझिए, क्या सेविंग्स किसके बराबर होती हैं, आपकी कुछ इनकम आती है, आप उसमें से कुछ एक्सपेंड करते हैं, जो आप बचाते हैं वही आपकी सेविंग्स होती हैं। जो इनकम, माना आपके पास सौ रुपये आ रहे हैं कहीं से और आप पचास रुपये से खर्च कर दे रहे हैं, तो आपकी सेविंग्स कितनी हो जाएंगी, सौ माइनस पचास मतलब फिफ्टी, ठीक है। तो ये आपकी हो जाती हैं सेविंग्स। तो यही फॉर्मूला हम इसमें सॉल्व करते हुए अप्लाई करेंगे। सैलरी का ratio था हमारा, मतलब इनकम का ratio था हमारा फाइव इज टू फोर, ये थी हमारी पर्सन ए की और ये थी हमारी पर्सन बी की। तो पर्सन ए की जो इनकम है वो किसके बराबर है, वो हम मान लेते हैं फाइव एक्स। अब जब ratio में कोई चीज़ होती है ना, तो अगर इन्हें एक्स एक्स मान लें तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, फाइव इज टू फोर वापस आ जाएगा। एक्स एक्स क्यों मानते हैं, क्योंकि आपको पता है किसी की इनकम पाँच रुपये तो होगी नहीं, चार इनकम तो होगी नहीं, मतलब अगर जनरली बोलें तो। तो हम इसमें कोई नंबर की मल्टीप्लाई कर देते हैं कि कुछ तो इसमें मल्टीप्लाई हुआ होगा। माना अगर टू ही हो रहा है, टू मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये टेन अपॉन एट, मतलब पहले की इनकम टेन आ जाएगी, दूसरे की एट आ जाएगी, तो ये एक्स की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, ठीक है। तो पहले की इनकम हमने मान ली फाइव एक्स, फिर बी की इनकम क्या आ जाएगी, बी की इनकम आ जाएगी हमारी फोर एक्स, अब बी की इनकम हमने निकाल ली। फिर देखिए एक्सपेंडिचर, एक्सपेंस, एक्सपेंसेस का भी ratio दे रखा था, क्या था? फोर इस टू थ्री का। ये था पर्सन ए का और ये था पर्सन बी का, ये आपका दे रखा था एक्सपेंसेस का ratio. अब एक्सपेंसेस का ratio, यहाँ बात समझिएगा, आप यहाँ पे एक्स नहीं ले सकते कि ए का एक्सपेंस आप फोर एक्स और बी का एक्सपेंस आप क्या रख दें, थ्री एक्स रख दें। नहीं, ऐसे नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि आपने ये जो एक्स नंबर है ना, ये आपने इनकम से मल्टीप्लाई करवाया है, ठीक है, इनकम से मल्टीप्लाई करवाया है। अब ज़रूरी नहीं कि जो आप यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे वही आपका एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस में भी मल्टीप्लाई होगा, ये बात समझिए आप, ठीक है। तो यहाँ पे आप दूसरा नंबर यूज़ करेंगे, माना आपने y use किया तो आपकी ए की इनकम हो जाएगी फोर वाई, बी की, सॉरी, ए का एक्सपेंस हो जाएगा फोर वाई, बी का जो एक्सपेंस है वो हो जाएगा थ्री वाई। अब दोनों की सेविंग्स क्या थी, ए की सेविंग क्या थी हमारी 500, ए की सेविंग 500 थी, मतलब सेविंग का फॉर्मूला क्या होता है, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर। ए की इनकम कितनी थी फाइव एक्स, उसका एक्सपेंडिचर कितना था फोर वाई, ये किसके बराबर है 500 के। सिमिलरली बी की सेविंग कितनी थी, ये थी हमारी, ये भी हमारी 500 थी, each of them save 500। तो बी की, अ, सेविंग्स कितनी हो जाएगी, इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, बी की इनकम थी फोर एक्स माइनस एक्सपेंडिचर कितना है बी का थ्री वाई, ये किसके बराबर है 500 के। दो इक्वेशन आपको बन गई, दो ही आपके पास वेरिएबल हैं, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, आपका आंसर निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा, आपके वेरिएबल की वैल्यू निकल जाएगी, और फिर जो आपसे पूछा जाएगा वो आप निकाल सकते हैं। सॉल्व कर लेते हैं इसे। क्या करेंगे, हाँ देखिए पहली वाली इक्वेशन को ऐसे, आ, पहली वाली इक्वेशन को मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ थ्री से, y को मैं एलिमिनेट कर रहा हूँ, ठीक है, और दूसरी वाली इक्वेशन को इसमें से माइनस कर देता हूँ बाय मल्टीप्लाइंग फोर। तो पहली वाली में थ्री मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा fifteen x minus twelve y equals to fifteen hundred, और दूसरी वाली इक्वेशन में फोर मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा sixteen x minus twelve y equals to two thousand, और माइनस करना था इन दोनों को, तो ये प्लस ये माइनस, तो x बराबर आ जाएगा हमारा पाँच सौ। X हमारा पाँच सौ आ गया। उसने हमसे पूछा था क्या उनकी इनकम्स बताइए, तो आपने ए की इनकम कितनी ली थी फाइव एक्स, एक्स आपका फाइव हंड्रेड निकल के आ गया, तो ए की इनकम आ गई फाइव इंटू फाइव हंड्रेड मतलब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। फिर बी की इनकम फोर एक्स मतलब फोर इंटू फाइव हंड्रेड जो कि होता है हमारा दो हज़ार।
तो आपका जो फाइनल आंसर आ गया ऑप्शन नंबर सी, ए की इनकम 2500, बी की 2000। अब ये तो था आप नॉर्मल तरीके से कैसे करेंगे। अब मैं आपको इसी का जो मैंने आपको Formula बेस्ड बताया वो वाला एग्जाम्पल बताता हूँ कैसे करेंगे। तो इसे करने के लिए हम पहले ए और बी की इनकम का ratio देख लेते हैं। क्या था इन दोनों की इनकम का ratio? इन दोनों की इनकम का ratio था फाइव इज टू फोर। फिर इनके जो एक्सपेंडिचर उसका ratio क्या था? ए इज टू बी क्या था हमारा? वो था हमारा two is to three, four is to three. जैसे इनकम ए और बी का क्या था? फाइव इज टू फोर। फिर इनकी एक्सपेंडिचर का ये था फोर इज टू थ्री। और इनकी सेविंग्स क्या थी? ये थी हमारी 500 ईच। अब हमारे पास जो फॉर्मूला था इनकम ऑफ ए का फॉर्मूला, क्या फॉर्मूला था? ए जो पहला वाला ratio है, मतलब ये इनकम में जो पहला ratio है, इनटू जो सेविंग्स थी into D minus C upon A D minus B C. ये वाला पार्ट तो लगभग सब में सेम ही है, जो फॉर्मूले बताया मैंने उनमें लगभग ये सब में सेम ही है। जब आपका नंबर ऐड हो रहा था कि आ, कोई ratio है उसमें कुछ ऐड किया और वो हमारा नया ratio बन गया सी इज टू डी, तो हमें बताना था कि नंबर क्या था। तब क्या था फॉर्मूला? सेम इसी की तरह था लगभग। क्या था वो? ए इंटू एक्स, यहाँ पे क्या हो रहा था? C minus D upon A D minus B C. X क्या था? वो जो नंबर ऐड करना था, सी माइनस डी और A D minus B C तो दोनों में कॉमन है, यहाँ पे बस डी माइनस सी हो जा रहा है। ठीक है, तो इनकम ऑफ ए क्या आ जाएगी? ए की वैल्यू रख लीजिए फाइव थी, सेविंग्स कितनी थी? Five hundred, D minus C मतलब थ्री माइनस फोर होता है माइनस का one upon A D minus B C, A D minus B C A into D five into three मतलब fifteen minus B C four into four मतलब सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा हमारा five into five hundred into minus one upon minus one, minus one से माइनस वन कैंसिल, ये आ जाएगा आपका आंसर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। ये तो आपकी आ गई ए की इनकम। अब बी की इनकम निकालने का फॉर्मूला क्या था? सेम फॉर्मूला था, बस यहाँ पे बी आ जाना था। ये हो जाएगा D minus C upon A D minus B C. अब इस पार्ट का तो आपको वैल्यू पता है, वो रख लीजिए five hundred into minus one upon minus one, ये आपका आई थी वैल्यू। बी की वैल्यू क्या आई थी? बी की वैल्यू थी फोर थी, ये तो गिवन थी।
इससे ये कैंसिल, बी की इनकम आपकी आ गई टू थाउजेंड। तो ए की इनकम आपकी आई ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, बी की इनकम आई, आई आपकी टू थाउजेंड, जैसे कि आपने इसमें देखा भी था। आंसर क्या आ रहा था आपका, ऑप्शन नंबर सी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और टू थाउजेंड। तो मैंने आपको ये क्वेश्चन कराए दोनों तरीके से, formula बेस्ड भी, और आप अगर formula भूल जाते हैं तो नॉर्मल तरीके से भी। आप पे, आपके ऊपर है आप कौन सा तरीका अप्लाई करते हैं exam में। तो बच्चों इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपका ratio and proportion का जो concept है वो आज पूरा का पूरा क्लियर हो गया होगा। अगर कुछ पार्ट इसका अनटच्ड है और आपको लगता है कि कवर करना चाहिए था और आप किसी भी डाउट में, तो आप वो कमेंट में लिखिए। कमेंट में लिखेंगे आपको उसका सॉल्यूशन दे दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपके कमेंट को इग्नोर किया जाएगा, नहीं, आप पूछेंगे तो आपको बताएंगे, है ना। तो इस टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपका डाउट है वो आप कमेंट में लिखिए, और अगर आपको अच्छी लगी है वीडियो तो वो भी आप कमेंट में लिखिए। आप अप्रिशिएट कर सकते हैं इसी तरह से, है ना। लाइक तो आप कर ही सकते हैं, इसको आप share भी कर सकते हैं, और सबसे बढ़िया तो यही रहेगा कि आप कमेंट करके बताएं कि किस तरह से आपको वीडियो पसंद आ रही है, किस तरह से आप इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं और क्या ये आपको बेनिफिट कर रहा है, है ना। तो तैयारी अपनी ज़ोरों शोरों पे रखिए, और लगभग मैंने आपको बताया ही छः से सात topics हमारे बचे हैं जिसके लिए पंद्रह वीडियो लगभग लगेंगी। तो रेगुलर रहेंगे हम, आप भी पढ़ते रहिए और बिल्कुल तैयार रहिए हर रोज़, है ना। आपका जो exam से पहले आपका quant section जो है इतना अच्छा हो जाएगा कि आपको जब वहाँ पेपर दिखेगा तो आप बोलेंगे कि वाह, कि मैंने तो पूरा पढ़ा है और मैं इसमें पूरा पचास में से पचास स्कोर करूँगा, करूँगा या करूँगा। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। Thank you so much. ये लेक्चर था अनुपम बाय मी, ठीक है। मैंने SSC CGL 2020 का tier one and tier two clear किया है और SSC CGL 2022 का भी टायर वन मैंने क्लियर किया। इसके साथ thank you so much, good bye.